Hello everyone, welcome back to my channel study with target. आज की वीडियो में बात करेंगे हम ignou recruitment 2023 के सिलेक्शन प्रोसेस, एग्जाम पैटर्न और उसके सिलेबस के बारे में। तो कैंडिडेट ने मुझे कमेंट किया था कि इसका सिलेबस हमको एक बार बता दे तो हमको आसानी रहेगी, और EXAM DATE का नोटिफिकेशन आपको कब तक देखने को मिलेगा और नोटिफिकेशन आने के बाद आपके कितने दिन बाद आपके एग्जाम होने के चांस बन सकते हैं, वो भी मैं आपको थोड़ा प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो जिसमें आपके देखो आपके सी बी टी वन होगा। सी बी टी वन आपके लगभग अभी हो जाएगा, यानी कि मान लो जून के फर्स्ट वीक तक आपके सी बी टी वन होने के चांस बन सकते हैं। और स्किल टेस्ट आपका लगभग दो से ढाई महीने के बाद आपके स्किल टेस्ट होगा एग्जाम होने के बाद, यानी कि आपका सी बी टी वन आपके एग्जाम होगा, उसके लगभग ढाई महीने के बाद आपके सी बी टी यानी कि टाइपिंग टेस्ट आपके होगा, यानी कि अब आपके पास लगभग तीन महीने का लगभग आपके पास समय बचा है, तो आप अपनी तैयारी को आराम से कर सकते हैं। अभी देखते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो देखो इसमें आपके लगभग सिलेक्शन प्रोसेस बता दिया। अब इसके देखते हैं एग्जाम पैटर्न। तो इसमें आपके सामान्य जनरल अवेयरनेस, रीजनिंग है, मैथ है और हिंदी और इंग्लिश भाषा कोई भी एक आप चॉइस करनी है एग्जाम सेंटर पे, और एक कंप्यूटर ज्ञान, यानी कि पांच सब्जेक्ट आपके होने वाली है, जिसमें लगभग सभी तीस तीस नंबर के आपके क्वेश्चन होने वाले हैं और तीस नंबर यानी कि एक सौ पचास आपके मार्क्स होने वाले हैं। और नेगेटिव मार्किंग इसमें आपके बिल्कुल भी नहीं है, तो आप सारे क्वेश्चन आप अटैम्प्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और सिलेबस की मैं आपको बता दूं तो सिलेबस की मैंने पीडीएफ टेलीग्राम पे सेंड कर दी है, तो वहाँ से वहाँ पे जाके आप एक बार पूरी पीडीएफ को देख लें कि सिलेबस में आपके क्या क्या है, क्योंकि स्क्रीन पे बताना थोड़ा इम्पॉसिबल है, जिससे आपको थोड़ी तकलीफ हो सकती है। तो यानी कि मोबाइल में मैं आपको दिखा नहीं पाऊंगा क्योंकि मोबाइल में है पर आपको नहीं दिखेगा। इसका हम टेलीग्राम पे जाए, टेलीग्राम ज्वाइन करें, जिससे आपको पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी और आप पीडीएफ को देख के और रोजाना अपने टॉपिक को क्लियर कर सकते हैं। तो ये सारे प्रोसेस मैंने आपको टेलीग्राम पे सेंड किया है सिलेबस का। और देखो इसमें आपके ये जो नोटिफिकेशन है यानी कि EXAM DATE का नोटिस कब आएगा, देखो EXAM DATE का आपका नोटिस लगभग दस से यानी कि दस से बारह दिन के पहले आपको लगभग पहले एग्जाम यानी कि आप मान के चलो आपके जून में लगभग फर्स्ट वीक में आपके एग्जाम है, तो लगभग बीस से मई के आसपास आपको नोटिस देखने को मिल सकता है, बीस से पच्चीस मई के आसपास हो सकता है आपको लगभग पंद्रह मई के बाद भी आपको देखने को चांस मिल सकता है। तो भी यानी कि दस से पंद्रह दिन में आपको लगभग एग्जाम का नोटिस आपको देखने को मिल जाएगा ignou recruitment का। तो ये पूरा प्रोसेस आपके होने वाला है, वो सारी डिटेल मैंने आपको बता दी और नेगेटिव मार्किंग इसमें आपके बिल्कुल भी नहीं है, तो आप सारे के सारे क्वेश्चन आप अटैम्प्ट कर सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस आपको जानकारी आपको कैसी लगी, अगर जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना और शेयर करना। और कोई आपके मन में डाउट होता है कि सर हमको ये डाउट है कि इसमें क्या है और क्या नहीं, तो वो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो हो सके तो मैं आपको पूरा रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। और नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।